एंग लूग इंग लूग अरवींद कीजनिवन आम आदमी पार्टी सभी आम आदमेंें को बहुत बहुत बया ही एक बार जुरदा पूरा देश के आम आदमेंे के लिए और एक बार पंजाब और गोवा के हम आदमियों के लिए भी लगा हूँ आदमिय पार्टी कमाल कर दिया गोवा और पंजाब के लोगों ने आपके बीच में अभी थोड़ी देर में मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल जी आपके प्रियनिता लोग प्रियनिता आपके बीच में आएंगे बहुत बड़ा दिन है आपके लिए हम सब के लिए देश के लिए देश की राजनिती के लिए पूरे देश में इस बात को अब स्विकारा जा रहा है कि आज केजरिवाल मॉडल आफ गवर्नेंस काम करने का जो केजरिवाल जी का मॉडल है वो अब राष्ट्रिय हो गया इसके लिए आपको बधाई पंजाब के लोगों ने वोट नहीं डाला है पंजाब के लोगों ने मौका दिया है केजरिवाल जी को इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई एक बार जोर से नारा लगाते रहें जब तक केजरिवाल जी आएं यहाँ पे और बताते रहें कि पंजाब से जो हुआ है गोवा से आज जो हुआ है यह एक बड़े बदलाव की है आहट है राश्ट्रिय राजनीती में आमाद्री पार्टी का जो काम है केजरिवाल जी का मौडल ओफ गवर्नेंस बाबा साहब को बाबा साहब और शहीद भगस सिंग का सपना पूरा करने का जो काम केजरिवाल जी ने शुरू किया है आज पंजाब की जनता ने उस पे महर लगाई है और गोवा की जनता ने बताया है कि हम भी इंतजार कर रहे हैं एक बार बताएं कि बाबा साहब का सपना कौन पूरा करेगा और भगस सिंग जी का बाबा सह तेरा सपना पूरा बाबा सह तेरा सपना पूरा बगाश सिंग तेरा सपना पूरा जोर से केजरिवाल करेंगे पूरा हम सब मिलके करेंगे केजरिवाल जी के साथ करेंगे बगाश सिंग तेरा सपना पूरा बगशिंग तेरे सपना पूरा, बाबा सहब तेरे सपना पूरा, बाबा सहब का बगशिंग जी का जो सपना था आज पूरा हो रहा है राजनिती आज शिक्षा के लिए, स्कूल के लिए, एस्पताल के लिए, रोजगार के लिए, ब्रष्टाचार के खिलाफ एक आम व्यापारी जो ब्रष्टाचार जहिलता है, एक किसान, एक मजदूर जो ब्रष्टाचार जहिलता है उसके खिलाफ राजनीती खड़ी हो गई है विकल्प मिल गया है लोगों को अभी तक विकल्प नहीं था आज विकल्प है और पंजाब के लोगों ने उस विकल्प को एक मौका दिया है फिर से कह रहा हूं कि पंजाब के लोगों ने वोट नहीं डाली है पंजाब के लोगों हैं जोर से नारा लगा कि उनको बुलाइए आर्विंद कैज्रिवाल आर्विंद कैज्रिवाल आमाद्वी पार्टी आमाद्वी पार्टी भारत बाता की शहीद आजम भगस सेंग दो बार लगाएंगे शहीद शहीरी आजाँ भंगाय संग कर बचार पहलकाय संग जाँ तर्डियारा . पूरा और आपके बीच अरविंद के जिर्वाल जी आपके हर दिल अजीज देश्बर की उम्मीद, राष्टिय उम्मीद बारात मता की, बारात मता की, इंकलाब, इंकलाब, वंदे, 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 दोस्तो, पंजाब के लोगों ने कमाल कर दिया, पंजाब वाले हो तुस्सी कमाल कर दिता, आज जो पंजाब के नतीजे आएं, ये एक बहुत बड़ा इंकलाब है, पंजाब के नतीजे बहुत बड़ा इंकलाब है, बड़ी-बड़ी कुर्सियां हिल गई है अज पंजाब के अंदर, सुखभीर सिंग बादल हार गए, कैप्टेन साब हार गए, चन्नी साब हार गए, प्रकाश सिंग बादल साब हार गए, नवजोज सिंग सिद्दू हार गए, विकरम सिंग मजीथियां हार गए, पंजाब के लोगों ने कमाल कर दिया दोस्तों, बहुत बड़ा इंकलाब है, ये बहुत बड़ा इंकलाब है, भगत सिंग ने एक बारी कहा था भगत सिंग ने कहा था आजादी मिलने के बाद अगर हमने सिस्टम नहीं बदला केवल अंग्रेजों को देश से भगा दिया और सिस्टम नहीं बदला तो कुछ नहीं होने वाला दोस्तों दुख की बात है कि पिछले 75 साल से इन पार्टियों ने और इन नेताओं ने वो अंग्रेजों वाला सिस्टम रखा हुआ था लूट रहे थे देश को कोई स्कूल नहीं बनाए कोई अस्पताल नहीं बनाए लोगों को जान बूज के गरीब रखा गया पूरा का पूरा वो ही अंग्रेजों वाला सिस्टम चल रहा था आम आदमी पार्टी ने ये सिस्टम बदला है पिछले साथ साल के अंदर हमने ये सिस्टम बदला है हमने इमांदार राज़ीती की शुरुआत की है हमने लोगों के काम की शुरुआत की है अब बच्चों के स्कूल बनने लगे है गरीबों के बच्चों को अच्छी मिलने लगी है बाबा साथ बंबेड कर और भगत सिंग जी का सपना पूरा होने लगा है लेकिन दोस्तों यह इतना असान नहीं है यह लोग सारे मिलके बहुत बड़ी-बड़ी ताकते हैं हैं बहुत बड़ी-बड़ी ताकते हैं हम लोग तो बहुत छोटे हैं इनके सामने बहुत बड़ी-बड़ी ताकते हैं यह सारी ताकते मिलके आज देश को आगे बढ़ने से रोकना चाहती है आपने देखा होगा पंजाब में कितने बड़े बड़े शड़ेंतर किये गए कितना रोज सुनते थे ये पार्टी वाले अपना वोट इसको यहां से ट्रांसफर कर देंगे सारे ही कठे हो गई आमादमी पार्टी के खिलाफ सबी कठे हो गए और इनसे बात कर कहते थे एक ही मकसद है सबका आमादमी पार्टी नहीं आने चाहिए कोई पार्टी आजाए सबका एक ही मकसद था आमादमी पार्टी नहीं आने चाहिए कोई भी पार्टी आजाए दोस्तो आज इन नतीजों के जरिये जनता ने बोल दिया देश की जनता ने बोल दिया केजरी वाल आतंक वादिनी है केजरी वाल देश का सच्चा सपूत है केजरी वाल सच्चा देश भक्त है जनता ने अपना नतीजा सुना दिया जनता कह रही है केजरी वाला तंकवादी नहीं है आतंकवादी तुम लोग हो जो देश को लूट रहे हो सारे मिलके दोस्तों आज हम सब लोगों को संकल्प लेना है हम सब लोगों को संकल्प लेना एक नया भारत बनाएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां एक इंसान दूसरे इंसान से प्यार करेगा, महबत करेगा कोई नफरत की कोई जगे नहीं होगी उस भारत के अंदर एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां कोई भूखा नहीं सोएगा एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां हमारी मा बहने सुरक्षित होंगी एक ऐसा भारत बनाएंगे जहांपे अमीरों और गरीबों के बच्चे को एक जैसी अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलेगी एक ऐसा भारत बनाएंगे मुझे बड़ा दुख होता है आज आजादी के 75 साल के बाद हमारे बच्चों को मेडिकल के शिक्षा लेने के लिए उक्रेन जैसे छोटे से देश में जाना पड़ता है हमें कैसा भारत बनाएंगे जहां पे खूब सारे मेडिकल कॉलेज खोलेंगे खूब सारे इंजीनिरिंग कॉलेज खोलेंगे हमें कैसा भारत बनाएंगे जहांसे भारत के बच्चों को युक्रेन नी जाना पड़ेगा पूरी दुनिया के बच्चे भारत में शिक्षा लेने के लिए आया करेंगे हमें कैसा भारत बनाएंगे आज बहुत सारे लोग मेरे को टीवी में देख रहे होंगे जो जो लोग मेरे को टीवी में देख रहे हैं जितनी महिलाएं देख रहे हैं मेरी मा बहने देख रहे हैं जितने युवा देख रहे हैं जितने किसान देख रहे हैं जितने मजदूर देख रहे हैं जितने इंडस्ट्रिलिस्ट देख रहे हैं जितने व्यपारी देख रहे हैं जितने लोग आज टीवी पे मुझे देख रहे हैं उन सब को मैं कहना चाहता हूं आप सब लोग मैं जानता हूं जब आप देखते हो कि किस तरह से नेता और पार्टिया मिलके देश को लूट रहे हैं आपके दिल में भी बड़ा दुख होता है आपको बहुत गुसा आता है इन लोगों के खिलाफ आप भी कुछ करना चाहते हो आज समय आगया है पहले दिल्ली में इंकलाब हुआ अब पंजाब में इंकलाब हुआ अब ये इंकलाब पूरे देश के अंदर फैलेगा जो जो लोग IGTV देख रहे हैं सब लोगों को मैं कहना चाहता हूँ सारी महिलाएं आम आदमी पार्टी जोइन करें सारे युवां आम आदमी पार्टी जोइन करें सारे किसान आमादमी पार्टी जॉइन करें सारे मजदूर, सारे व्यापारी, सारे उद्योगपती सब आमादमी पार्टी जॉइन करें आपको लगेगा कि हम क्या कर सकते हैं एक आमादमी को लगता है मैं क्या कर सकता हूँ मैं तो बहुत छोटा हूँ आपको पता है कि चरंजी चन्नी जी को आज किसने हराया है भदोर से लाब सिंग उगो के कौन है ये लाब सिंग उगो के मोबाइल रिपेर करने वाली दुकान में नौकरी करता है मोबाइल रिपेर करने वाली दुकान में नौकरी करता है उनकी माता जी एक सरकारी स्कूल के अंदर सफाई करमचारी का काम करती है उनके पिता जी खेतों में मजदूरी करती है ऐसे व्यक्ति ने चरंजीत सिंग चन्नी को आज चुनाओं में हराया है आपको पता है नवजोद सिंग सिद्धू को किस ने हराया है हमारी एक महिला वॉलंटियर है आम महिला है आम वॉलंटियर है जीवन जोत कोर उन्होंने मजीठिया को भी हरा दिया और उन्होंने सिद्धु को भी हरा दिया तो दोस्तों आम आदमी बड़ी ताकत है मैं बार-बार कहता हूँ इसाम आदमी को चुनोती मद्दो ये जिस दिन खड़ा हो गया बड़े-बड़े इंकलाब आ जाएंगे, बड़ी-बड़ी कुर्सी आई जाएंगे तो आज मैं सब लोगों को देश के लोगों को आवान करता हूँ, अपनी ताकत को पहचानो, खड़े हो जाओ, अब इंकलाब लाना है देश के अंदर, समय आगया है भारत का, 75 साल हम लोगों ने खराब कर दिये, अब और टाइम खराब नहीं करना सब लोगों को, सब लोग आम आदमी पार्टी जोइन करो, आम आदमी पार्टी कोई पार्टी नहीं, आम आदमी पार्टी इंकलाब का नाम है, आम आदमी पार्टी भगत सिंग के सपनों को पूरा करने का नाम है मैं आज मेरे छोटे भाई भगवन सिंग मान जी को पंजाब का सीम बनने के लिए बहुत-बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ और मैं पूरी उमीद करता हूँ मुझे पूरा विश्वास है कि जो उमीद 90 के पार सीट हो चुकी है अभी तक अभी नतीजे और आ रहे है इतना बड़ा बहुमत इतना बड़ा बहुमत ये डर भी लगता है लोगों ने बड़ी उमीदे जताई है लोगों ने बड़ा विश्वास किया है इस विश्वास को हमें तूटने नहीं देना सब को पूरा करना है तो एक तो ये कि हमारे जितने कारे करता हैं मैं बार बार कहता हूं हमें घमंड नहीं करना हमें एहंकार नहीं करना हमें बत् केजरिवाल अंग्रेज है केजरिवाल पता नी क्या क्या आतंकवादी है हमें इन गाली का जवाब गाली से नहीं देना हमें इस देश की राजनीती बदलनी है कोई आपको गाली दे तो बोलो जी गाली आपकी आपको मुबारक मैंने स्विकारी नहीं किया आपकी गाली हमें प्यार और महबत की राजनीति लेके आनी हैं, हमें सेवा की राजनीति करनी हैं, कहीं कोई बिमार दिखे, कहीं कोई मुसीबत में दिखे, उसकी मदद करो, हमें सेवा की राजनीति करनी हैं, मैं अभी अभी हनुमान जी के मंदिर से आ रहा हूं, उनका आशिरवाद लेने के समय है और भारत दुनिया का नंबर वन देश बनने से अब कोई नहीं रोक सकता दोस्तों भारत मता की इंकलाब इंकलाब गाना गाना